Good morning dear students, Saurabh sir की ऑनलाइन इंग्लिश संस्कृत की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास सेवेंथ में जो चैप्टर नंबर दस है आपका दशम पाठा, अर्थात दसवां पाठ, जिसका नाम है मधुरा श्लोका। मधुरा माने मधुर, मीठे, श्लोका माने श्लोक, उनका आज हम हिंदी अनुवाद जानते हैं। तो आइए चलते हैं पहले श्लोक की ओर। लिखा हुआ है कि आचारः परमो धर्मः, आचारः परमं तपः, आचारः परमं ज्ञानम, आचारात् किम न सिद्ध्यति। तो आचार, आचार अर्थात आचरण, जो आचरण है आपका, अच्छा आचरण, तो लिखा है आचारः परमो धर्मः, तो आचरण ही परमो धर्मः, परम धर्म है। आचारः परमं तपः, और आपका जो आचरण है वही आपका परम तप अर्थात आपकी तपस्या है। आचारः परमं ज्ञानम, और आचार जो है, जो आपका आचरण है, वही आपका क्या है, परमं ज्ञानम, परम ज्ञान है। आचारात किम न सिद्ध्यति, और आचरण के द्वारा क्या प्राप्त नहीं किया जा सकता। अर्थात जब हम अच्छा आचरण करेंगे तो हमें सब कुछ प्राप्त हो जाएगा। दूसरा श्लोक लिखा है, सुंदरः अपि सुशीलः अपि कुलीन अपि महाधना न शोभते बिना विद्या, विद्या सर्वस्य भूषणम। सुंदरः अपि सुशीला अपि कुलीनः अपि महाधना। सुंदर भी हो, सुशील भी हो, कुलीन, कुलीन मीन्स विद्वान, अपि महाधना, चाहे कोई बहुत ज़्यादा धनवान हो, बहुत ज़्यादा कुलीन हो, तो चाहे सुंदर भी हो, सुशील भी हो, कुलीन और चाहे महाधनी ही भी क्यों न हो, न शोभते विद्याम बिना, लेकिन ये सब चीज़ें बिना विद्या के अच्छी नहीं होती हैं, अर्थात बिना विद्या के ये चीज़ें शोभित नहीं होती हैं। विद्या सर्वस्य भूषणम, इसीलिए विद्या सभी का आभूषण होता है। अर्थात ये जो विद्या है ये क्या है? ये सभी चीज़ों का आभूषण होता है। यदि आप सुंदर हैं, आप सुशील हैं, आप महाज्ञानी, कुलीन, बहुत बड़े धनवान हैं, लेकिन आपके पास अगर विद्या नहीं है तो सब चीज़ें क्या हैं? ये बेकार। इसीलिए लिखा है न शोभते बिना विद्या। ये सब चीज़ें बिना विद्या के अच्छी नहीं होती हैं। विद्या सर्वस्य भूषणम, इसीलिए विद्या सभी का क्या है? भूषण है। विदेशेषु धनं विद्या, व्यसनेषु धनं मतिः, परलोके धनं धर्मः, शीलं सर्वत्र वै धनम। विदेशेषु धनं विद्या, यदि आप विदेश में हैं, परदेश में हैं, तो वहाँ आपका धन क्या है? विद्या, ज्ञान। व्यसनेषु धनं मति, और आप अगर किसी बुरी आदत में, बुरी संगति में पड़ते हैं, तब वहाँ पर आपका क्या है? धन, धनम मति, तो वहाँ पर आपकी बुद्धि आपका धन है। क्योंकि बुरे हम कार्य अगर करेंगे तो हमको अगर सही समय पर अच्छी बुद्धि आ जाएगी तो हम बुरे कार्यों को करना छोड़ देंगे। तो व्यसनेषु धनम मति, और बुरे कार्यों में जो धन है वो आपकी क्या है? वो बुद्धि ही आपका धन है। परलोके धनम धर्म, और परलोक में अर्थात स्वर्गलोक में धनम धर्म, जो आपने पृथ्वी पर रहकर धर्म किया है वही धन है। तो परलोके धनम धर्म, परलोक में धर्म ही आपका धन है। शीलम सर्वत्र वै धनम, और जो शील है, जो शीलता है, जो आपका अच्छा आचरण है, सर्वत्र वै धनम, वो सभी जगह का धन होता है। आकाशात पतितं तोयं सागरं प्रतिगच्छति, सर्वदेव नमस्कारः केशवं प्रतिगच्छति। आकाशात पतितम तोयम, आकाशात माने आकाश से, पतितम माने गिरता हुआ, तोयम माने पानी, तोयम माने क्या होता है? पानी, जल। सागरम प्रतिगच्छति, सागर की ओर चला जाता है। देखते हैं पानी बरसता है तो क्या होता है, नदियों में पानी बरसता है, तालाबों में सब चले जाते हैं, और ये सब कहाँ चले जाते हैं अंत में? सागर में। कहाँ चले जाते हैं ये सब? सागर में सबका जल मिल जाता है। तो आकाशात पतितम तोयम, आकाश से जो जल गिरता है, सागरम प्रतिगच्छति, वो क्या है? सागर की ओर चला जाता है।
सर्वदेव नमस्कारः, और सभी देवताओं को नमस्कार करना। केशवम प्रतिगच्छति, वो भगवान श्री हरि, केशवम अर्थात भगवान श्री हरि विष्णु अर्थात श्री कृष्ण भगवान के पास चला जाता है। कराग्रे वसति लक्ष्मी, कर मध्ये तु सरस्वती, करमूले तु गोविंदा, प्रभाते कर दर्शनम। कराग्रे वसति लक्ष्मी, कर मीन्स होता है हाथ, कर मीन्स क्या होता है? हाथ। तो कराग्रे, करधन अग्रे, कर धन अग्रे अर्थात हाथ के अग्रभाग में, तो कराग्रे वसति लक्ष्मी, हाथ के अगले भाग में लक्ष्मी का निवास होता है। कर मध्य तु सरस्वती, कर मध्य अर्थात आपके हाथ के बीच में सरस्वती जी निवास करती हैं। करमूले तु गोविंदा, और करमूले अर्थात जहाँ से आपका हाथ जुड़ा हुआ है, सबसे पीछे वाला हिस्सा, करमूले च गोविंदा, और आपके कर के मूल में अर्थात हाथ के प्रारंभ में, करमूले तु गोविंदा, उसमें भगवान श्री हरि रहते हैं। प्रभाते कर दर्शनम, इसीलिए हम सबको सुबह उठकर अपने हाथों के दर्शन करने चाहिए। तो सभी बच्चे इन जो श्लोक हैं इनका हिंदी अनुवाद करेंगे और अपने ग्रुप में सेंड कर देंगे। आज के लिए बस इतना ही। That's all, thank you.